गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम 9th Video Lecture अपलोड करेंगे एप्टीट्यूड का। इससे पहले हम लोगों ने 8 Video Lecture अपलोड किए हैं। आठों Video Lecture में आपने कुछ ना कुछ नई और ख़ास बातें सीखी है। आज के Video Lecture में भी आपको कुछ नई और ख़ास बातें पता चलेंगी। हर एक सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड। मैं बहुत अपनी जान दे के वीडियो बना रहा हूँ। जितना मेरे पास नॉलेज मैंने गेन किया है अपनी गेट की पढ़ाई वक्त, या जब मैं हैदराबाद में जब क्लासेस करता था तब, या जितना भी मैंने अभी तक के नॉलेज गेन किया है, वो सब मैं आपके सामने एकदम सरल और इजी लैंग्वेज में रख रहा हूँ। मोटिवेशन यही है कि बस आप लोगों को समझ में आए चीज़ें सरल से सरल भाषा में, और आप लोगों को इसका बेनिफिट मिले। ये सब आप लोगों के लिए है। इसलिए मैं रोज़ नए कंसेप्ट, रोज़ नए लेटेस्ट प्रॉब्लम, जो कोई भी ऐसे कहीं दिखता है कि ये टीसीएस कंपनी में आया हुआ है, ये इस कंपनी में आया हुआ है, तो मैं वो प्रॉब्लम लेके आता हूँ और काफ़ी अच्छे चैलेंजिंग और विदाउट फार्मूले आप सॉल्व कर सके ये ट्रिक समझाने की कोशिश करता हूँ। तो इतने ज़बरदस्त वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेंगे। मैं भी हैदराबाद वगैरह तक के पढ़ाई कर चुका हूँ, हैदराबाद जाके भी मैंने स्टडी की है। सब लोग बस हाई फाई भाषा में सिलेबस ख़त्म करने का सोचते और निपटाने का सोचते, लेकिन अपने आरपीसीसी में ये सोच आपको कभी नहीं दिखेंगी। हर एक टॉपिक को पूरा डिटेल लेवल तक के लिया जाता है। और आज के Video Lecture में कुछ लोगों ने डाउट भेजे थे क्वेश्चंस कि सर ये क्वेश्चन लीजिए आप Video Lecture में, तो मेरे को बहुत खुशी हुई। आज के Video Lecture में हम वो डाउट वाले प्रॉब्लम भी कवर करेंगे। तो आपके भी मन में जो भी डाउट वाले क्वेश्चन होंगे आप लेके आइए। तो ये पहला क्वेश्चन देखते। वैसे ये क्वेश्चन रेशो प्रपोर्शन का है, लेकिन ये बेसिक मैथमेटिक्स का भी क्वेश्चन है, तो इसलिए हम इसको ले रहे हैं। वैसे हम जब रेशो प्रपोर्शन यूनिट पढ़ेंगे तो उसमें भी हम देखेंगे। मैं आप ऑलरेडी आपको लास्ट Video Lecture में बता चुका हूँ, वन इस टू टू का मीनिंग होता है वन बाय टू। तो पी इस टू क्यू को आप लिख सकते हैं पी बाय क्यू, और उसकी वैल्यू है five is to two, five by two. तो एक्स नंबर आप अज्यूम कीजिए, let x be the number, let x be the number. इस तरह का गणित हम ले चुके हैं। जब ए इस टू बी ये है, बी इस टू सी ये है, तो ए इस टू सी क्या होगा, मैंने आपको सिखाया था। तो let x be the number. तो ऐसे समय में क्या करना, पी की वैल्यू फाइव एक्स कंसिडर करो और क्यू की वैल्यू टू एक्स कंसिडर करो, ठीक है, ऐसे समय में। तो अभी उसने क्या पूछा, then find two P minus three Q is to, is to बोले तो divide three P minus five Q, इसकी आपको वैल्यू होना। तो पी की वैल्यू फाइव एक्स है और क्यू की वैल्यू टू एक्स है, फिर p की वैल्यू फाइव एक्स तो three into five x minus five q की वैल्यू टू एक्स, तो two into five ten x minus six x बोले तो four x, three into five fifteen, fifteen x, five into two ten x, fifteen minus ten five x, x x cut गया तो इसका आंसर आ गया फोर इस टू फाइव। तो two P minus three Q is to three P minus five Q, इसका answer four is to five option C. तो बताइए इसमें कोई हार्ड बात थी? नहीं थी। तो P upon Q की वैल्यू फाइव बाय टू है, तो P की वैल्यू फाइव कंसिडर कर लीजिए और Q की वैल्यू टू कंसिडर कर लीजिए, ठीक है। तो ये फाइव एक्स ले लो, ये टू एक्स ले लो, आई बात समझ में? और बस जो आपको जिसकी वैल्यू निकालने का बोला है उसमें रख दो, रेशो में एक्स एक्स कट जाएगा, आपको आराम से आंसर मिल जाएगा। <coughs> तो इस प्रकार के ऑलरेडी हम गणित ले चुके हैं। एक बार हमने वो लिया था फाइव इस टू टू, तो five x plus two x seven x, तो सेवन एक्स की वैल्यू सेवेंटी, तो एक्स इक्वल टू टेन, तो उसमें भी हमने ये प्रॉब्लम सॉल्व किया था। तो ये बहुत ही इजी गणित है, इसको आप ऐसा रेशो प्रपोर्शन ऐसे सिर्फ टॉपिक का ही नहीं बोल सकते, ये जनरल गणित है, ये Number System में भी गणित आप ले सकते हो। तो बहुत ही मजेदार गणित था, आसान गणित था, ठीक है, कोई फार्मूला नहीं, कुछ नहीं, बस हमने सीधा सीधा उसको सॉल्व किया। P की वैल्यू फाइव एक्स कंसिडर कर लो, Q की वैल्यू टू एक्स और बस सॉल्व कर लो। अब ये क्वेश्चन देखो, ये एक Number Series का बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है। क्वेश्चन मैंने लिखा नहीं है, आपको पता है, find the missing term in the series. तो वीडियो को पॉज करके आप कोशिश करो, ये चैलेंजिंग प्रॉब्लम है, मैं इजी इजी प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं दे रहा Number Series के। लिटरली आप मतलब सोचने पे मजबूर हो जाएंगे ये लॉजिक क्या है। इतने आसानी से विद इन ए सेकंड आपको लॉजिक नहीं सूझेगा। तो आप पहले खुद कोशिश कीजिए, फिर मैं लॉजिक बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो को पॉज करके ट्राई कीजिए, अपने पूरे एफर्ट लगाइए, हिम्मत मत हारिए। और मैंने आपको बताया है कैसे सोचना है। देखिए फ्रेंड, ये 247, ये गैप, ये 2943 बड़ा गैप आ गया, मतलब मल्टीप्लिकेशन का तो काम आएगा ही आएगा। जब भी ऐसे बड़ा चेंजेस आता है तो प्रोडक्ट सीरीज रहती है, लेकिन आजकल एक ही सीरीज में मल्टीपल लॉजिक चलते हैं, into B plus B minus B. तो एक ऐसे नंबर पे हमारी नजर जानी चाहिए जहां से लॉजिक डेवलप हो जाए। तो ये अगर आप नंबर को आप देखेंगे तो लॉजिक पूरा का पूरा डेवलप हो जाता। ये 125 का बिल्कुल डबल है, 125 का डबल 250 होता, तो ये बिल्कुल उसके डबल जैसा है, लेकिन माइनस थ्री है, मतलब 125 इंटू दो करूं तो 250, ठीक है, और उसको फिर माइनस थ्री करूं तो क्या 247 नहीं मिलेगा? यस।
अब इसके बारे में सोचो, ये वन पट है लेकिन ये माइनस टू है, यहाँ पे माइनस थ्री हुआ तो यहाँ पे माइनस टू होगा। देखो वन ट्वेंटी सेवन, तो वन ट्वेंटी सेवन इंटू one तो वन ट्वेंटी सेवन, और इसमें माइनस टू किया तो क्या ये एक सौ पच्चीस नहीं होगा? होगा। फिर एक सौ पच्चीस इक्वल्स टू, तो एक सौ पच्चीस इंटू दो ढाई सौ, ढाई सौ माइनस तीन दो सौ सैंतालीस, तो क्या हो रहा इंटू वन माइनस टू। फिर यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे क्या हुआ फ्रेंड, एक सौ पच्चीस इंटू दो ढाई सौ माइनस तीन दो सौ सैंतालीस, ठीक है। अब क्या होगा, अब क्या होगा, इंटू वन इंटू टू, एक से बढ़ोतरी हो रही दोस्तों। देखो एक सौ पच्चीस इंटू एक, एक सौ, एक सौ सत्तावीस इंटू एक, एक सौ सत्तावीस, उसमें दो घटा दिया एक सौ पच्चीस आ गया। फिर दो सौ पच्चीस इंटू दो ढाई सौ, उसमें तीन घटा दिया, एक एक बढ़ते जा रहा है। देखो इधर वन बढ़ रहा है, इधर टू, इधर टू बढ़ रहा है, इधर थ्री, इधर थ्री बढ़ेगा, इधर फोर, तो एक सौ अपना दो सौ सैतालीस इंटू तीन और माइनस चार करेंगे। अब बोलेंगे सर इसके लिए तो कैल्सी लगेगा, नहीं बिल्कुल नहीं लगेगा दोस्तों, कैल्सी के विदाउट काम करना है। इसको आप ढाई सौ माइनस तीन पकड़ो ना, दो सौ सैतालीस बोले तो थिंक विदाउट इंक, कैल्सी इस्तेमाल नहीं करेंगे, ठीक है। तो तीन इंटू ढाई सौ, पच्चीस इंटू तीन पचहत्तर, तो ये साढ़े सात सौ, और ये तीन इंटू तीन नौ, ठीक है। अब सात सौ पचास में से नौ गए सात सौ इकतालीस, सात सौ इकतालीस में से चार गए सात सौ सैंतीस। अब ये लॉजिक कंटिन्यू हो रहा है क्या वो चेक करो। तो सात सौ ये into one minus two into two minus three into three minus four, तो into four into four minus five into one minus two into n minus n plus one, ऐसा लॉजिक है वो, into n minus n plus one, अगर जनरल भाषा में बात करूँ तो। इंटू वन, वन से एक बढ़ा दो टू, इंटू टू एक बढ़ा दो three minus three, into three एक बढ़ा दो माइनस फोर, ऐसा, तो इंटू फोर माइनस फाइव, तो सात सौ सैंतीस का डबल करो तो सात सौ और सात सौ चौदह सौ, चौदह सौ सैंतीस, चौदह सौ चौहत्तर। अब चौदह सौ चौहत्तर का डबल कर दो, टू फोर जा एट, टू सेवन जा फोर्टीन, टू फोर जा एट और एक नाइन, टू वन जा टू, ठीक है। तो ये हो गया इसका four times, two nine four eight, और इसमें से पांच घटा दो, टू नाइन फोर एट में से अगर पांच घटाओगे तो टू नाइन फोर थ्री नहीं मिलेगा क्या? मिलेगा। तो यही तो टू नाइन फोर थ्री है ना, तो इसका आंसर आ गया आपका सात सौ सैंतीस। Again option C is the answer.
तो बताइए ये जबरदस्त क्वेश्चन था कि नहीं? ऐसा लॉजिक लगता क्या? नहीं। तो मेरा लॉजिक कैसा लगा? 125 का डबल 250 और तीन कम है। फिर मैंने इसके बारे में सोचा 100 नंबर कभी भी छोटे लॉजिक से सोचो तो एक सौ सत्तावीस इंटू एक, एक सौ सत्तावीस, ये बिल्कुल बराबर है, लेकिन दो घट गया। प्रोडक्ट क्यों लिया? बड़ा चेंज है। देखो दो सौ सैंतालीस के बाद दो हजार नौ सौ तिरतालीस, तो बड़े चेंजेस प्रोडक्ट वाली सीरीज में बड़े चेंजेस दिखे, मतलब प्रोडक्ट का काम आना ही है। समझ में आ रही दोस्तों आपको बातें? तो ये लॉजिक है। मैं Number Series के हर Video Lecture में बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ। आज के Video Lecture में भी ये बहुत अच्छे क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो उम्मीद है ये आज के दोनों गणित आपको समझे होंगे। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वीडियो को पॉज कीजिए और आप इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। Find the missing term, nine है, एट है, पंद्रह है, क्वेश्चन मार्क एक सौ पचहत्तर, बापा इतना बड़ा फर्क, पंद्रह से सीधा एक सौ पचहत्तर, फिर आठ सौ चौहत्तर, बापा। तो बड़े फर्क दिख गए, मतलब प्रोडक्ट का लॉजिक लगेगा ही लगेगा। अब आपको सोचना है फ्रेंड, अब आपको सोचना पड़ेगा कि ये कैसा होने वाला है। और अगर फ्रेंड अभी जो मैंने आपको लास्ट प्रॉब्लम सिखाया, अगर वो आपको अंडरस्टैंड हुआ है तो ये गणित आएँगे ही। मैं कह सकता हूं कि ये जो प्रॉब्लम है ना फ्रेंड, ये लास्ट प्रॉब्लम का भाई गणित है, ठीक है। तो लास्ट प्रॉब्लम में हमने जैसे देखा था कि एक सौ सत्ताईस, एक सौ पच्चीस कैसा बना, तो एक सौ सत्ताईस इंटू वन, एक सौ सत्ताईस, फिर दो घटा दिया एक सौ पच्चीस। तो वैसे ही आप सोचो ना कि नाइन है तो एट कैसे बनेगा, तो क्या आप नाइन इंटू वन नाइन करेंगे और एक घटा देंगे तो एट नहीं बनता क्या? अरे बनता कि नहीं? फिर एट से फिफ्टीन कैसे बनेगा, तो आठ दूनी सोलह होता है, फिर एक घटा दिया तो पंद्रह नहीं हो जाएगा क्या? कहिए ना, होगा कि नहीं होगा? अरे होगा कि नहीं होगा? फिर उसके बाद पंद्रह से अड़तीस कैसे होगा, तो एक एक बढ़ रहा है, वन टू फिर थ्री होगा, तो फिफ्टीन इंटू तीन पैंतालीस, ठीक है। फिफ्टीन इंटू थ्री कितना होएगा, पैंतालीस, पैंतालीस में एक घटा दीजिए तो कितना होएगा, चौवालीस। यही आपका क्वेश्चन मार्क था। लेकिन आगे ये लॉजिक कंटिन्यू हो रहा है क्या, चेक करो। तो forty four into four, one two three four, अब यहाँ पे माइनस कॉन्स्टेंट हो रहा, वहां पे वन फिर टू से माइनस हो रहा था, फिर टू तो थ्री से माइनस हो रहा था, थ्री तो फिर फोर से माइनस, यहाँ पे कांस्टेंट माइनस वन से हो रहा है। तो ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के रखा कि आप लोग को लास्ट क्वेश्चन समझा है कि नहीं, बस ये देखने के लिए, ठीक है। तो आप फोर्टी फोर इंटू फोर कीजिए, चौवालीस का डबल होता अट्ठासी, अट्ठासी का डबल अस्सी और अस्सी एक सौ साठ, एक सौ साठ और सोलह वन सेवेंटी सिक्स, उसमें माइनस वन कीजिए तो वन सेवेंटी फाइव, बिल्कुल लॉजिक कंटिन्यू हो रहा है। फिर आगे चेक कीजिए वन सेवेंटी फाइव के लिए, तो one seventy five into five फिर माइनस वन, तो अभी देखिए एक सौ पचहत्तर बोले तो सत्रह सौ पचास, उसका आधा, ठीक है, साढ़े आठ सौ, साढ़े आठ सौ, सत्रह सौ होता है, सत्रह सौ का आधा साढ़े आठ सौ, फिर पच्चीस ऐड कर दीजिए तो आठ सौ पचहत्तर, आठ सौ पचहत्तर में से एक गया आठ सौ चौहत्तर। यस बिल्कुल, दिस लॉजिक इज वर्किंग. तो into one minus one, into two minus two, into three minus three, इसको बोलेंगे इंटू एन माइनस वन का logic, into N minus one का लॉजिक। था कि नहीं अच्छा क्वेश्चन फ्रेंड्स? चैलेंजिंग क्वेश्चन लगा कि नहीं? तो ये ऐसे चैलेंजिंग क्वेश्चन आपको आने चाहिए। इजी क्वेश्चन अपने आप बन जाएँगे आपके, ये चैलेंजिंग क्वेश्चन में आने चाहिए। हर क्वेश्चन में मजा है। देखने के बाद अब आप बोलेंगे इजी है, अब मैं आपको ये गणित दे रहा, अब बताओ इसका लॉजिक इजी है तो, अब इजी है तो इसका लॉजिक बताओ। इसमें भी बड़ा है, छत्तीस के बाद एक सौ चार आ गया, बड़ा फर्क है, मतलब कहीं ना कहीं मल्टीप्लीकेशन का लॉजिक होगा। तो अब इजी है तो आप बताइए आंसर। तो फ्रेंड इसका आंसर आप लोग बताएँगे, मैं उम्मीद रखता हूं। मैं क्वेश्चन बता देता हूं, two two twelve thirty six one zero four question mark. ये क्वेश्चन मार्क का आंसर आपको देना है। ये क्वेश्चन आप ट्राई करेंगे और आंसर बताएँगे। जिसने इसका आंसर बता दिया वो जीत गया, समझो उसकी गेट एग्जाम भी क्रैक हो जाएँगी, उसको मेरे तरफ से पूरा आशीर्वाद। क्योंकि फ्रेंड कैसा है लॉजिक है ना, कोई कोई लॉजिक एक सेकंड दो सेकंड में लग जाते, किसी को सोचने में लगता। मैंने जब ये पहली बार गणित रन किया, मेरे पास बुक है एस एकेडमी की, उसमें से ये क्वेश्चन मैंने निकाला है। तो जब मैंने पहली बार इसको रन किया तो मेरे को आधा घंटा लगा फ्रेंड, तो आधा घंटा लगा। शुरुआत में लगता है समय सोचने के लिए, कोई भी चीज विद इन ए सेकंड वाली नहीं होती, शुरुआत में हर चीज को आपको समय देना पड़ता है। तो ये क्वेश्चन आप ट्राई कीजिए, मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, आप ट्राई करेंगे और आंसर बताएँगे, क्योंकि मैं अभी लॉजिक बता दूँगा तो उसमें अर्थ नहीं है, क्योंकि मैं जानता हूं बहुत लोग वीडियो को पॉज करके ये ट्राई नहीं करेंगे, वो क्योंकि उनको आयते की आदत लगी है, मेरे को आयता मिल जाए प्लेट में। नहीं फ्रेंड, उसमें सक्सेस नहीं है, ये बात याद रख दो। कोई सक्सेस इजी चीजों में है ही नहीं, जहां पे चीजें आसान है वहां सक्सेस है ही नहीं, ये बात ध्यान में रख दो आप। सक्सेस के लिए मेहनत करना पड़ता है, मेहनत वाले पे ही रहमत होती है। जिस पत्थर को हम छेनी हथौड़े से ठोक के मारते हैं वही मूर्ति बनती है, कोई साधारण पत्थर मूर्ति नहीं बनता फ्रेंड। तो विदाउट मेहनत कुछ भी नहीं होता, मेहनत वालों पे ही रहमत होती है। तो ये आप ट्राई कीजिए, नहीं आया तो मैं आपको नेक्स्ट Video Lecture में सॉल्व करके देंगे, ठीक है। तो ये Number Series के हमने दो चार गणित देखे, सब चीजों का फ्लेवर लेंगे। अब ये क्वेश्चन था जो स्टूडेंटों ने डाउट का पूछा, the number of zeros at the end of the product. ये नंबर आपको गिवन है five into ten into fifteen into twenty into twenty five into thirty into thirty five into forty into forty five into fifty. इसमें नंबर ऑफ जीरोस कितने रहेंगे इन द एंड?
तो अब आप कैलसी तो चला नहीं सकते भाई चलो कैलसी से करेंगे। और आप बोलेंगे, सर, आपने ये क्वेश्चन बढ़ाया था कि सिक्सटी फैक्टोरियल में नंबर ऑफ़ जीरोस कितने हैं? तो आपने बोला था सिक्सटी के को डिवाइड करो फाइव से और जो जो क्वेश्चन आएगा उसको भी डिवाइड करना। जब तक फाइव से छोटा नंबर नहीं आता तब तक डिवाइड करना। तो फाइव ट्वेल्व जा सिक्सटी, ठीक है ना? ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी बोलो या फाइव ट्वेल्व जा सिक्सटी, तो ये क्वेश्चन आएगा। अगर आप सिक्सटी को डिवाइड करेंगे तो फाइव ट्वेल्व जा सिक्सटी, तो जो क्वेश्चन आया उसको फिर से डिवाइड करेंगे तो फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, तो ट्वेल्व प्लस टू, अब आगे ये छोटा नंबर आ गया, फाइव से छोटा नंबर आ गया तो वो स्टॉप हो जाता, तो फिर टोटल फोर्टीन, तो total number of zeros at the end, total number of zeros at the end is fourteen. इसका मतलब क्या हुआ? तो आपने बोला था कि ये इसमें जितने फाइव आएँगे सिक्सटी फैक्टोरियल में टोटल नंबर ऑफ फाइव चौदह आएँगे, इसलिए total number of zeros at the end भी चौदह आएँगे। आपने ऐसा बताया था सर, क्योंकि आपने बताया था फाइव इंटू टेन बोले तो जीरो आता है, जीरो बनाने के लिए दो नंबर का प्रोडक्ट होना फाइव इंटू टू का, ठीक है। लेकिन क्या होता है फ्रेंड, ये जो चीज है, ये जो लॉजिक है, ये हम बनाते हैं मेजॉरिटी को देख के। तो मेजॉरिटी आप किसी भी नंबर का फैक्टोरियल लेंगे ये काम करेगा, लेकिन ये लॉजिक अब यहाँ पे काम नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा मैं आपको बताता हूँ। तो अभी अगर आप पहले ये नंबर को देखो फाइव टेन, गौर से देखो ये नंबर को, गौर से देखिए आप, इस नंबर में आपको कुछ ना कुछ कॉमन दिखेगा। मेरे को दिख रहा है, आपको दिख रहा है कि नहीं मैं नहीं जानता। तो हर एक नंबर ये फाइव का मल्टीपल है, तो अगर मैं फाइव को कॉमन निकालूं तो ये one into two into three into four into five, आखिरी नंबर पचास है, into six into seven into eight into nine into ten, five into one five, five two जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव टेन जा फिफ्टी। तो आप देख रहे हैं फ्रेंड्स कि ये जो नंबर है सब में फाइव था, फाइव कॉमन ले लिया। फिर आपको पता है one into two into three into four into five into six into seven into eight into nine into ten, तो ये तो टेन फैक्टोरियल होता है। अब टेन फैक्टोरियल में नंबर ऑफ फाइव कितने आते हैं आपको पता है, फाइव टू जा टेन, तो टेन फैक्टोरियल में नंबर ऑफ फाइव कितने आते हैं टू, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, तो अभी देखो हम लोग क्या बोलते हैं, सिर्फ फाइव से जीरो बनता क्या? नहीं, जीरो बनता है फाइव इंटू टू से। हम लोगों ने एक नॉर्मल नंबर की बात की जैसे सिक्स फैक्टोरियल, तो six into five into four into three into two into one, तो हमने देखा इधर एक फाइव है, तो total number of zero at the end one होगा। क्यों? क्योंकि टू बहुत सारे, टू इंटू थ्री इधर भी है, टू इंटू टू इधर भी है, टू इंटू वन इधर भी है, ऐसा हमने देखा था।
लेकिन ये जो अभी आपके सामने नंबर है ना, इसमें नंबर ऑफ फाइव ज्यादा है। देखो इसमें भी फाइव है, five into one, five into two, हर एक नंबर में फाइव है, फाइव इंटू थ्री, तो यहाँ पे नंबर ऑफ फाइव ज्यादा है और फाइव और टू मिला के टेन बनता है, जीरो बनता है। तो अभी तक क्या होता था, जो छोटा है हम उसको बोलते थे नंबर ऑफ फाइव छोटे हैं तो हम बोलते थे भाई नंबर ऑफ जीरो उतने ही होंगे जितने नंबर ऑफ फाइव है। अब <clears throat> नंबर ऑफ टू कम है तो ऐसी भी कुछ केसेस होंगी, नथिंग इज इम्पॉसिबल। तो कोई कोई जगह पे ऐसा भी होता है कि नंबर ऑफ टू कम होते हैं, तो फिर जितने नंबर ऑफ टू होंगे उतने नंबर ऑफ जीरोस होंगे। अब ये नंबर को आप देख के बताइए मेरे को कि इसमें नंबर ऑफ फाइव ज्यादा है कि नंबर ऑफ टू ज्यादा है। जल्दी आपको बताने का है फ्रेंड। देखो गिनो, एक टू, टू इंटू टू दो, दो और एक तीन, टू इंटू थ्री तीन और एक चार। देखो इसमें एक टू हो गया, फोर में दो होते, टू इंटू टू, ठीक है, एक, फिर इसमें दो, फिर टू इंटू थ्री सिक्स, इसमें हो गया एक टू, टू क्यूब, इसमें तीन टू हो गए, नाइन में रहता नहीं, दस टू इंटू फाइव एक रहता, तीन चार, चार और तीन सात और एक आठ। तो इसमें देख सकते हैं एक टू, ये टू टू जा फोर, इसमें दो हो गए, दो टू है, टू इंटू टू, ये तीन हो गए total, two into three six, ये चार हो गए, ठीक है, टू क्यूब, ये चार और तीन सात हो गए और ये एक आठ हो गए। तो अभी आप देख सकते हैं फ्रेंड कि यहाँ पे नंबर ऑफ टू आपको एट दिख रहे हैं, नंबर ऑफ फाइव गिनो, एक दो तीन, तीन और ये दो पांच, एक छह, एक सात, एक आठ, एक नौ, नौ और ये फाइव स्क्वायर पच्चीस, नौ और ये दो ग्यारह। तो अब मेरे को बताओ आप, नंबर ऑफ फाइव ज्यादा है कि नंबर ऑफ टू ज्यादा है, जल्दी बताइए। तो फ्रेंड इधर नंबर ऑफ टू अभी आपने गिना, नंबर ऑफ टू हो गए एक और दो तीन और एक चार और तीन सात और एक आठ। नंबर ऑफ फाइव अभी आपने गिना कितना था, एक दो तीन चार और दो छः और एक सात और एक आठ और एक नौ और एक दस, दस और दो बारह, ठीक है। देखो ना, एक फाइव इंटू टू टेन, एक एक तो सब में है, पच्चीस वाले में दो पाँच है और पचास वाले में भी दो पाँच है, तो बारह है। अब मेरे को बताओ जीरो कैसे बनता, जीरो फाइव इंटू टू के पेयर से बनता, तो दो तो आठ ही है ना फ्रेंड, दो तो आठ ही है ना। अब बचे चार फाइव किसके साथ जीरो बनाएंगे, बचे हुए चार पांच जो है वो आपस में तो जीरो नहीं बना सकते, पांच इंटू पांच पच्चीस होता, जीरो कैसे बनता आप ये समझो, जीरो बनता है फाइव इंटू टू से। तो ज्यादातर केसेस में क्या होता है फ्रेंड, नाइन्टी परसेंट केसेस में नंबर ऑफ टू ज्यादा होते हैं, क्योंकि वो टू में भी है, फोर में भी है, सिक्स में भी है, एट में भी है।
और नंबर ऑफ फाइव कम होते हैं, तो इसीलिए हमने बोला था जितने नंबर ऑफ फाइव उतने नंबर ऑफ जीरोस। लेकिन कुछ कुछ एग्जाम्पल ऐसे हैं, जैसे ये वाला एग्जाम्पल हो गया, यहाँ पे नंबर ऑफ फाइव जो है वो ज्यादा है, नंबर ऑफ टू कम है। तो यहाँ पे याद रखो जो छोटा रहेगा वो हीरो रहेगा, जो छोटा रहेगा उसको आपको कंसिडर करना है। तो छोटा कौन है, एट, तो इसका आंसर एट आएगा। टोटल नंबर ऑफ जीरोस इसमें एंड में आठ रहेंगे, टोटल नंबर ऑफ जीरोस। तो आप बोलेंगे सर ऐसे इंटू करके देखना क्या, नहीं, टेन फैक्टोरियल को आप टू से डिवाइड करो, टू फाइव जा टेन, टू टू जा फोर, टू वन जा five plus two plus one, eight answer आएगा। ठीक है, ऐसा ही आप एक और गणित रन कर सकते हैं। इस प्रकार का और एक गणित मैंने आपके लिए रखा है, ये वाला, ये देखिए fifteen into thirty into forty five into sixty into seventy five, ऐसे ये सारे नंबर फाइव के मल्टीपल है। फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव सिक्स जा थर्टी, तो इसमें से क्या करो, फिफ्टीन को कॉमन लो, तो one two three four, fifteen into hundred, fifteen hundred, तो ऐसे हंड्रेड तक जाएगा। तो ये क्या हो गया, हंड्रेड फैक्टोरियल। तो हंड्रेड फैक्टोरियल को आप टू से डिवाइड करो, तो टू फिफ्टी जा हंड्रेड, टू पच्चीस जा पचास, टू बारह जा चौबीस, टू छः जा बारह, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू। तो पचास प्लस पच्चीस प्लस बारह प्लस छः प्लस तीन प्लस एक, पचहत्तर, पचहत्तर और अठारह, पंचासी, पंचासी, ओ, पचहत्तर, पचहत्तर और अठारह, अठारह और इसमें दो ले लो बीस, तो पंचानवे, एक रह गया, छियानवे और एक सत्तानवे। तो इसमें total number of zeros at the end आएंगे नाइन्टी सेवन। कैसे, हर एक नंबर में ये फाइव के मल्टीपल है, तो इधर नंबर ऑफ फाइव ज्यादा होंगे, तो ऐसे समय में नंबर ऑफ टू हीरो है, मतलब नंबर ऑफ टू कम रहने वाले, तो ऐसे फाइव के मल्टीपल है। तो हंड्रेड फैक्टोरियल में नंबर ऑफ टू कितने आते, ये ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो लेक्चर में सिखा चुका हूं। अभी आप ऐसा नहीं बोलना कि सर ये सिखाओ, दो मेथडों से सिखाया था, ऐसा भी सिखाया था, hundred upon two to the power one, hundred upon two square, hundred upon two cube eight, hundred upon two to the power four सोलह, hundred upon two to the power five बत्तीस, hundred upon two to the power six चौसठ। फिर इसके ऊपर एक सौ अट्ठाईस, वो सौ से बड़ा है तो वो स्टॉप हो जाएगा। तो यहाँ से पचास, चार, ये पच्चीस बार में टू स्क्वायर फोर, फोर को हंड्रेड से डिवाइड किया तो पच्चीस, आठ को अगर हंड्रेड से डिवाइड किया तो बारह, ठीक है। फिर बत्तीस को अगर हंड्रेड से डिवाइड किया तो बत्तीस छः जा, फिर बत्तीस से किया तो बत्तीस चौसठ नाइन्टी सिक्स, ये थ्री जा, ठीक है। फिर ये वन जा, सिक्सटी फोर को हंड्रेड से डिवाइड किया तो वन जा, इसको ऐड करेंगे तो नाइन्टी सेवन आंसर आएगा।
अब आप मेरे को बताना कि इसमें नंबर ऑफ फाइव कितने रहेंगे, आपको होमवर्क रहेगा, इसमें नंबर ऑफ फाइव कितने रहेंगे। देखिए फ्रेंड, जीरो जो बनता है ना वो फाइव और टू बन के मिलता है, तो इसमें नंबर ऑफ जो टू है ना वो सिर्फ नाइन्टी सेवन है। ये फिफ्टीन कॉमन निकाला तो इसमें टू नहीं है, फाइव इंटू थ्री है। तो ये हंड्रेड फैक्टोरियल में नंबर ऑफ टूज है नाइन्टी सेवन, तो एट the end ninety seven zeros आएंगे, क्योंकि जीरो बनाने के लिए फाइव इंटू टू होना। तो आप बोलेंगे सर फाइव नाइन्टी सेवन से ज्यादा रहेंगे, डेम श्योर ज्यादा रहेंगे, डेम श्योर ज्यादा रहेंगे। हंड्रेड फैक्टोरियल में कितने फाइव रहते हैं, चौबीस, मालूम है ना, फाइव ट्वेंटी जा हंड्रेड, फाइव फोर जा, इसमें ट्वेंटी फोर होते हैं, इसमें एक रहेगा फाइव, तो फाइव इंटू ट्वेंटी फोर एक सौ बीस फाइव रहेंगे उसमें, एक सौ बीस। तो अब मेरे को बताइए नंबर ऑफ फाइव एक सौ बीस है, इसमें आप कैलकुलेट नहीं कर सकते। ये एग्जाम्पल जो लिया था ये छोटा सा था, इसमें मैंने आपको पूरा गिन के बताया, एक पांच है, सब में दस नंबर है, दस में दस पांच है, पच्चीस में डबल है, फाइव इंटू फाइव एक बढ़ गया ग्यारह, पचास में भी डबल है, पच्चीस इंटू दो, तो पच्चीस बोले तो फाइव इंटू फाइव, तो टोटल बारह नंबर ऑफ फाइव है। अब बारह पांच है और आठ है दो, मतलब ये देखो फाइव इंटू टू ऐसे फाइव इंटू टू ऐसे दो तो आठ ही है ना, तो ऐसे आठ जीरो आएंगे। तो नंबर ऑफ टू आठ है, इसलिए number of zero at the end आठ है। फिर आप बोलेंगे सर लास्ट Video Lecture में आप बोले थे कि जितने नंबर ऑफ फाइव उतने नंबर ऑफ जीरो, वो किसी के भी फैक्टोरियल में। देखिए अभी हमने हंड्रेड फैक्टोरियल कैलकुलेट किया तो उसमें नंबर ऑफ फाइव कितने हैं, ट्वेंटी फोर, तो total number of zeros at the end twenty four. लेकिन उसने हंड्रेड फैक्टोरियल की बात नहीं किया, उसने क्या बात किया, ये फिफ्टीन इंटू थर्टी इंटू ये पंद्रह सौ, ये नंबर की बात किया कि जब हम इन नंबरों का प्रोडक्ट करेंगे तो total number of zeros at the end कितने आएंगे। तो जीरो बनता है फाइव और टू के कॉम्बिनेशन से। अगर नंबर ऑफ फाइव कम है तो उसको कंसीडर कीजिए, अगर नंबर ऑफ टू कम है तो जितने जो कम है वो आंसर रहेगा। अगर नंबर ऑफ फाइव कम है तो उतने नंबर ऑफ जीरो रहेंगे, अगर नंबर ऑफ टू कम है तो उतने। यहाँ पे नंबर ऑफ फाइव है एक सौ बीस और नंबर ऑफ टू है नाइन्टी सेवन, तो बताओ कौन कम है, नंबर ऑफ टू कितने हैं नाइन्टी सेवन, तो total number of zeros at the end are ninety seven. समझा? अरे हो कि नहीं? तो ये क्वेश्चन लोगों ने पूछा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। फिर एक क्वेश्चन ये था the unit digit of इसका, तो यूनिट डिजिट में यूनिट डिजिट पे ध्यान देना, यूनिट डिजिट का दूसरा नाम है लास्ट डिजिट। आपको थर्टीन टू दी पावर दो हजार तीन, ये बहुत इजी क्वेश्चन था, फिर भी लोगों ने पूछा तो मैं बताऊंगा। तो ये यूनिट डिजिट पे ध्यान दो, three, three to the power two thousand three, three की पावर साइकिल बताया था, three to the power one three, three का स्क्वायर नाइन, थ्री का क्यूब सत्तावीस, three to the power four इक्यासी, वन, फिर five six seven eight nine ten eleven ऐसे। तो ये पावर साइकिल चार की है, तो ये नंबर चार से डिविजिबल है क्या? तो चार की डिविजिबिलिटी है लास्ट दो नंबर, तो जीरो थ्री चार से डिविजिबल नहीं है, ठीक है। तो फिर आपको पता है दो हजार डिविजिबल है चार से, दो हजार, ठीक है। Zero, zero is divisible by four, yes, zero four eight twelve ऐसा। तो ये चार, तीन ज्यादा है, एक दो तीन, तो मतलब इसका यूनिट डिजिट का वैल्यू सेवन रहेगा। देखिए फ्रेंड, आप इसको ऐसा भी लिख सकते, three to the power four into पाँच सौ, तो फोर इंटू पाँच सौ दो हजार हो गया, और ये three to the power three. लो आप indices, A to the power M N को लिख सकते हैं, A to the power M to the power N. तो मैंने क्या किया, थ्री टू दी पावर दो हजार तीन को थ्री टू दी पावर दो हजार और ये three to the power three लिखा, ठीक है। अब थ्री टू दी पावर दो हजार को मैं लिख सकता फोर इंटू पाँच सौ, ठीक है। तो मतलब इसका यूनिट डिजिट हो गया वन, और थ्री क्यूब बोले तो सत्तावीस, तो वन इंटू सत्तावीस सत्तावीस, तो इसका यूनिट डिजिट सेवन आएगा। तो यूनिट डिजिट इसका सेवन आएगा, यूनिट डिजिट is seven. जैसा चाहो वैसा कैलकुलेट करो। देखो दो हजार पे cycle one two three four five six seven eight ऐसा करके दो हजार पे साइकिल यहाँ पे आएंगी, फिर दो हजार एक, दो हजार दो, दो हजार तीन, तो फिर वो सेवन आ जाएगा। वैसे ही आप इसका कैलकुलेट करो, one two three to the power ninety nine, तो यूनिट डिजिट पे ध्यान दो, क्या ये नाइन्टी नाइन फोर से डिविजिबल है? नहीं। तो फिर क्या होगा, ये सौ, सौ आता क्या? हाँ सौ आता फोर केस में, तो सौ से पहले खत्म हो रहा, तो इसका भी यूनिट डिजिट सेवन होगा। इसको आप कैसे लिखेंगे, नाइन्टी सिक्स और ये थ्री क्यूब, तो ये three to the power four twenty four जा, four into twenty four ninety six होता है, तो ये वन हो जाएगा, और ये थ्री क्यूब सत्तावीस, तो इसका यूनिट डिजिट सेवन आएगा। तो ये एग्जाम्पल ऑलरेडी अपने हो चुके हैं, लोगों ने पूछा डाउट तो मैंने बता दिया। अब ये नंबर, ये एक प्रॉब्लम है, ये लोग बोलते हैं ऐसे क्वेश्चन जमते नहीं, कुछ नहीं रहता, सिर्फ आपको ध्यान देना है, रो बाय रो पे कैलकुलेट करना है, रोज पे ध्यान दो, रोज पे। तो अब सिक्स फाइव फोर, ये पहला नंबर, ये दूसरा नंबर, ये तीसरा नंबर, तो आप लोगों को दिख रहा होगा, ध्यान देंगे तो ये लॉजिक इससे ही डेवलप होता है। सिक्स प्लस फोर टेन होता है, और टेन को अगर मैं दो से डिवाइड करूं तो फाइव होता है, मिडल नंबर आ गया, मिडल नंबर, मिडल है ये सेवन, इसके बाजू के दो नंबर देखो, सात प्लस चार ग्यारह प्लस दो तेरह और एक चौदह, चौदह को अगर दो से डिवाइड किया तो सात होता है, ये मिडल नंबर।
ठीक है, मिडल नंबर को छोड़ के सबको ऐड करो और टू से डिवाइड करो। छह प्लस चार दस, दस को दो से डिवाइड किया पांच। मिडल नंबर को छोड़ दो, बाकी नंबर को ऐड करो। सात प्लस चार ग्यारह, ग्यारह प्लस दो तेरह और एक चौदह, चौदह को दो से डिवाइड किया सात हो गया। ठीक है, मिडल नंबर को छोड़ दो, ये मिडल नंबर है। एक प्लस नौ प्लस दो प्लस एक प्लस दो प्लस एक, दस और दो बारह, एक तेरह, पंद्रह, सोलह, सोलह डिवाइड बाय टू एट, ये मिडल नंबर आ गया। मिडल नंबर को छोड़ दो, बाकी के नंबर को ऐड करो, टू से डिवाइड करो, बाकी के नंबर को ऐड करो, टू से डिवाइड करो। Four plus one five, five plus two seven, seven plus three ten, ten divide by two five, three plus three six divide by two, six divide by two three, तो ये आंसर आ गया थ्री। क्या था इसमें? बस अपन क्वेश्चन देख के डर जाते, बापा हे मला येत नहीं। अरे भाई डरना थोड़ी पड़ता, डर के कौन जीत गया जो तुम जीत जाएंगे। तो six plus four ten, ten divide by two five, सात प्लस चार ग्यारह, ग्यारह प्लस दो तेरह और एक चौदह, चौदह को डिवाइड किया दो से तो सात, एक प्लस नौ दस, दस दो बारह, बारह और चार सोलह, सोलह को दो से डिवाइड किया तो आठ, चार प्लस एक पाँच, पाँच प्लस दो सात और तीन दस, दस डिवाइड बाय ये हो गया पाँच। ठीक है, three plus three six divide by two three. ठीक है, चलो और एक नंबर लेंगे। अब ये क्वेश्चन है, find the number of zeros at the end. Three into six into nine into twelve into fifteen into ninety nine into एक सौ दो। तो इसमें से थ्री कॉमन ले लो, तो थ्री वन जा थ्री, थ्री कॉमन लिया तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ऐसे सो ऑन, थ्री थर्टी थ्री जा नाइन्टी नाइन, थ्री थर्टी फोर जा, तो one into two into three into four ऐसे थर्टी फोर तक, तो ये हो गया थर्टी फोर फैक्टोरियल। अब ये नंबर फाइव के मल्टीपल है क्या? नहीं। अरे भाई ऐसा दिख रहा है क्या पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, ऐसे पांच के मल्टीपल दिख रहे हैं क्या? नहीं। तो ऐसे समय में नंबर ऑफ फाइव जितने रहते हैं उतने जीरो। छोटू ही हमारा हीरो है, जो छोटू रहेगा वो हीरो रहेगा। अगर दो छोटे हैं तो दो हीरो, अब यहाँ पे दो ज्यादा रहेंगे, दो फिर दो दो जा चार, टू थ्री जा सिक्स। वहां पे क्या होता, पांच इंटू दस इंटू पांच के मल्टीपल में टू कम आता, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, ऐसे। तो थर्टी फोर को डिवाइड करो फाइव से, तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, ठीक है, फिर फाइव वन जा फाइव, ठीक है, अरे हो कि नहीं? तो ऐसे आपको देखना है इसमें नंबर ऑफ फाइव्स कितने, तो number of fives in thirty four factorial, ये आपको देखना है।
तो नंबर ऑफ फाइव्स आपको काउंट करने का है, वो कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो आपको मैंने दो ट्रिक बताई थी। एक तो आप थर्टी फोर को डिवाइड करो फाइव से और क्वेश्चन लेते जाओ, फाइव सिक्स जा थर्टी और फाइव वन जा, तो नंबर ऑफ जीरोस सेवन आएंगे एट द एंड। या फिर आप ऐसा भी लिख सकते thirty four upon five, thirty four upon five square, five cube एक सौ पच्चीस होता, बड़ा होता तो स्टॉप होने का। तो ये फाइव सिक्स जा थर्टी और पच्चीस वन जा, तो ये दो ट्रिक्स मैंने आपको ऑलरेडी बताई थी, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ फाइव सेवन ही रहेंगे, आप गिन सकते कितने फाइव आने वाले हैं। फाइव थ्री जा फिफ्टीन, एक फिफ्टीन में आएगा, एक थर्टी में आएगा, एक फोर्टी फाइव में आएगा, एक, आ, क्या बोलते हैं थर्टी फिफ्टीन आएगा, थ्री के मल्टीपल देखते जाओ, पंद्रह तीस पैंतालीस साठ, ठीक है, उसके बाद पचहत्तर, उसके बाद, अ, नब्बे, उसके बाद, उसके बाद नहीं बस। तो इसमें एक, इसमें एक, इसमें एक, तीन, इसमें एक, चार, ठीक है, और ये पच्चीस इंटू तीन भी होता है, मतलब इसमें दो आएंगे, छः और इसमें एक, सात। तो ऐसे आप काउंट कर सकते हैं फ्रेंड। और नंबर ऑफ टू ज़्यादा ही होंगे, नंबर ऑफ टू ज़्यादा ही होंगे। ये थ्री टू जा सिक्स, एक टू, फिर ये फोर थ्री जा ट्वेल्व, इसमें दो टू आएंगे, समझ रहे हैं आप। तो नंबर ऑफ टू ज़्यादा ही आने वाले हैं, ठीक है। थर्टी फोर फैक्टोरियल में अगर आप गिनेंगे नंबर ऑफ टू, तो टू सेवनटीन जा, फिर टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा, टू टू जा, वन जा, सत्रह और आठ, अ, पच्चीस, पच्चीस और चार उनतीस, इकतीस, बत्तीस, नंबर ऑफ टू बत्तीस आएंगे। तो छोटा कौन है, जो छोटा है वो हीरो है। तो नंबर ऑफ फाइव सेवन ही आ रहा है, इसलिए total number of zeros at the end seven ही रहेंगे, ठीक है। ये आखिरी क्वेश्चन उस प्रकार का, टू फोर सिक्स एट ऐसे ninety eight hundred are multiplied together, the number of zeros at the end, multiplied है, मल्टीप्लाइड है, मल्टीप्लाइड है। तो टू कॉमन ले लो, तो वन टू थ्री, तो टू कॉमन ले लिया तो टू इंटू फिफ्टी, तो ऐसे फिफ्टी तक जाएगा। तो मतलब ये क्या हो गया, फिफ्टी फैक्टोरियल। तो फिफ्टी को डिवाइड, फिफ्टी फैक्टोरियल में नंबर ऑफ फाइव कितने होते हैं, तो फाइव टेन जा, फिर फाइव टू जा, तो number of zeros at the end दस प्लस दो बारह, ठीक है। पचास को डिवाइड करो फाइव से, पचास को डिवाइड करो फाइव स्क्वायर पच्चीस से, फाइव क्यूब एक सौ पच्चीस ज्यादा होता है, ऐसा भी कर सकते हैं। ये दस जा पच्चीस टू जा, तो आंसर बारह आ जाएगा। नंबर ऑफ टू ज्यादा ही है इसमें, नंबर ऑफ टू देखने की जरूरत ही नहीं है, नंबर ऑफ टू बहुत है। फिफ्टी फैक्टोरियल में आप देखेंगे तो टू पच्चीस जा, फिर बारह जा, छः जा, तीन जा, दो जा, एक, ऐसे बहुत सारे हैं। तो नंबर ऑफ टू ज्यादा है। सिर्फ एक ही जगह ऐसी है जहां पे नंबर ऑफ फाइव ज्यादा होते हैं, फाइव के मल्टीपल में जो हमने देखा पांच इंटू दस, ऐसा इस प्रकार के क्वेश्चन पांच इंटू दस, ये सारे नंबर फाइव के मल्टीपल है, ये सारे नंबर फाइव के मल्टीपल है, फिफ्टीन, तीस, पैंतालीस, साठ, ऐसे जगहों पे नंबर ऑफ फाइव ज्यादा होते हैं। तो ऐसे जगह पे आपको नंबर ऑफ टू देखने हैं, क्योंकि जीरो बनता है फाइव और टू के कॉम्बिनेशन से। आपने ये बात नहीं सुनी, आपने ये बात रट ली कि सर ने बोला था जितने नंबर ऑफ जीरो उतने नंबर ऑफ फाइव, जितने नंबर ऑफ फाइव उतने नंबर ऑफ जीरो, तो वो नाइन्टी परसेंट केसेस में लगेंगी बात, लेकिन दस परसेंट ऐसे भी प्रॉब्लम आते हैं जो सारे नंबर फाइव के मल्टीपल है। ऐसी भी जगह आएंगी जहां पे नंबर ऑफ फाइव ज्यादा होंगे। ये सवाल आपने पूछना चाहिए था, सर हर जगह नंबर ऑफ फाइव ही ज्यादा रहेंगे, अपना नंबर ऑफ टू ही ज्यादा रहेंगे क्या? तो उस समय मैं आपको बताता था नहीं, ऐसी भी कुछ जगह है जहां पे नंबर ऑफ फाइव ज्यादा आते हैं, तो फिर नंबर ऑफ टू जितने रहेंगे उतने total number of zero at the end रहेंगे। तो वो जगह है लेकिन बहुत कम है, दस परसेंट ऐसे प्रॉब्लम रहेंगे, लेकिन नाइन्टी परसेंट ऐसे क्वेश्चन होंगे जहां पे नंबर ऑफ फाइव ज्यादा है, ठीक है। तो ये इस प्रकार के क्वेश्चन है। ये एक गणित आपको होमवर्क को दे रहा है। द नंबर वन, मैंने इवन नंबर बताया अभी टू फोर सिक्स एट, ये इवन थे, ये नंबर ऑड है, ठीक है, one three five seven ninety nine, तो इसमें टोटल नंबर ऑफ जीरोस कितने रहेंगे एंड पे। तो ये होमवर्क है, आप ट्राई करना फ्रेंड, ठीक है। नहीं आया तो कोई बात नहीं, मैं सॉल्व करके दूंगा, कोई चिंता की बात नहीं है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कौन ज्यादा है कौन कम है। अब इस नंबर पे आप ध्यान दीजिए, सबसे पहले ये देखिए कि नंबर ऑफ फाइव ज्यादा है कि नंबर ऑफ टू ज्यादा है, ठीक है। तो ये वन, ये थ्री, ये फाइव, ये सेवन, ये ऐसा नाइन्टी नाइन तक है, और उसको आपको इंटू करना है वन ट्वेंटी एट से। तो इसके फाइनल आंसर में total number of zero at the end कितने होंगे, ये क्वेश्चन है। मैं क्वेश्चन आपको समझा दूं। The number one three five seven से लेकर ninety nine and one twenty eight are multiplied together, मतलब ये एक नंबर है और वन ट्वेंटी एट है, तो number of zeros at the end.